सांसद नकुलनात ने शिवरास सरकार से किसानों को गेहूं की 160 रुपए प्रतिकुंटल की बोनस राशी देनी की मांगी है नकुलनात ने EMS TV से चर्चा करते हुए कहा कि कमलनास सरकार किसानों को 1 अपरेल से गेहूं का 160 रुपए बोनस देने जा रही थी लेकिन इससे पहले ही कॉंग्रिस की सरकार गिरा दी गई नकुलनात ने कहा कि मुख्यमंतरी शिवरास सिंग चौहान संकट की घड़ी में किसानों को उनके हक का 160 रुपए प्रतिकुंटल का बोनस प्रदान करें बोपाल से EMS TV के लिए कैमरामन डैनी खान के साथ राम पवार की रिपोर्ट झाल